Hello aspirants, welcome to Adda247 CLAT channel. और आज लेके आया हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। तीन महीने बच गए हैं बस CLAT के लिए और इस समय सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमें स्ट्रेस नहीं लेना है। तो कई लोग ऐसे होंगे जो अभी अपनी प्रैक्टिस शुरू कर रहे हैं, कई लोग ऐसे हैं जो बहुत समय से प्रैक्टिस कर रहे हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं, कोई है जो मॉक टेस्ट नहीं दिया है, कोई है जो मॉक टेस्ट दे चुका है लेकिन मार्क्स नहीं आ रहे हैं, आना जाने कितने केसेस हैं। लेकिन एक चीज़ सब में कॉमन रहेगी कि स्ट्रेस नहीं लेना है। तो ये बहुत बड़ा फैक्टर बनेगा आपके एग्जाम में। अगर आपको सब कुछ आता है और वहाँ जाके आपने स्ट्रेस ले लिया तो जो आता है वो भी भूल जाओगे और नहीं बना पाओगे। इसलिए आपको स्ट्रेस नहीं लेना है। और मैं बहुत इफेक्टिव टिप्स लेके आया हूँ कैसे हम इस चीज़ को रूट से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए फटाक से वीडियो को शुरुआत करते हैं और वीडियो को आखिरी तक देखिए और अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिएगा। तो पहली चीज़ है कि हमें ये समझना है कि स्ट्रेस एक नॉर्मल चीज़ है, मतलब ये आती ही है क्योंकि हम उसको डील नहीं कर पाते इसलिए वो आ जाती है। तो मेन है उसको डील करना है, हैंडल करना है। तो जब भी हम एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो वो बहुत ही स्वाभाविक होता है कि हमें स्ट्रेस आ जाता है। तो यहाँ पे ये हमारा परफॉर्मेंस ना इफ़ेक्ट करे, हमारी टोटल वेलबींग को ना इम्पैक्ट करे, इसलिए हमें बहुत जल्दी आइडेंटिफाई करके उसे सॉल्यूशन ढूंढ के निकालना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन, क्या आपके अंदर स्ट्रेस है? डू यू हैव स्ट्रेस? तो ये पहला क्वेश्चन है। अब देखो क्यों, क्योंकि कभी-कभी लोगों को लगता है वो मैं तो स्ट्रेस फ्री हूँ। नहीं, लेकिन स्ट्रेस तीन टाइप से होता है। आप देख सकते हैं एक फिजिकल है, एक मेंटल है और एक इमोशनल है। तो हमें तीनों टाइप से स्ट्रेस हो सकता है। हो सकता है कि इस लाइफ में ऑलरेडी प्रॉब्लम हो, हो सकता है कोई रिलेशनशिप से सफ़र कर रहा हो, हो सकता है कोई फिनेंशियली सफ़र कर रहा हो, हो सकता है किसी के पेरेंट्स के साथ प्रॉब्लम है, किसी की दोस्ती अच्छी नहीं है, तो और भी कोई फैक्टर्स हो सकते हैं जिसके साथ CLAT भी एड ऑन हो गया है। तो इसलिए हमें देखना है कि क्या आपको स्ट्रेस है, पहले आपको आइडेंटिफाई करना है। और इसलिए मैंने तीन फैक्टर्स यहाँ पे बताए हैं, फिजिकल, मेंटल और इमोशनल फैक्टर, जिससे कि आपको बॉडीली और मेंटल टेंशन होगी, राइट। आपको एंजाइटी फील होगी, आप इरिटेटेड रहोगे, आपको डिसीजंस लेने में प्रॉब्लम हो रही होगी। तो ये सारे साइन से समझ जाना कि आप भी स्ट्रेस में हैं, ठीक है। चलिए तो देखते हैं एग्जाम स्ट्रेस क्या होता है। देखो अब एग्जाम स्ट्रेस स्पेसिफिकली हम बात कर रहा हूँ कि अगर आपको लग रहा है आपकी फैमिली में सॉर्टेड है, फाइनेंस सॉर्टेड है, सब कुछ सॉर्टेड है, लेकिन आपको सिर्फ एग्जाम का स्ट्रेस हो रहा है, तो यहाँ पे कुछ चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। अब क्या है, जनरली वर्कलोड बढ़ जाता है, हमारी प्रिपरेशन अच्छी नहीं है, मॉक्स में मार्क्स नहीं आ रहे हैं, हमने पी वाई क्यू सॉल्व किया है, मार्क्स नहीं आ रहे हैं, क्लासेस समझ में नहीं आ रही हैं, नोट्स हम बना नहीं पा रहे हैं, न जाने कितनी सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो इस सब का एक सॉल्यूशन है कि आपको बहुत ही सॉर्टेड टाइम मैनेजमेंट बनाना है। आपको यहाँ पे ऊपर मेरी वीकली स्केड्यूल वाली वीडियो मिल जाएगी, मैंने उसमें बताया वीकली स्टडी प्लान कैसे बनाना है, तो उसको देखिए, वीकली प्लान बनाइए। जितना प्लान छोटा रहेगा, जितना गोल छोटा रहेगा, उतनी ज़्यादा आसानी होगी अचीव करने में। और ये एक साइकोलॉजी, जब आप छोटे-छोटे गोल्स अचीव करेंगे ना, पॉजिटिविटी बढ़ेगी। हम बड़े गोल्स बनाते हैं, वो अचीव नहीं होते हैं और उसी फेलियर से हमें स्ट्रेस आता है। इसलिए आप इस वीकली स्टडी वाले वीडियो को देखिए और आपको बहुत क्लैरिटी आ जाएगी, ठीक है। तो ये हमारा एक मेजर चीज़ है। तो इन सारे स्ट्रेस को आइडेंटिफाई करना ही हमारा फर्स्ट स्टेप है। आपको देखना पड़ेगा कि आपका वर्कलोड बढ़ा है या आपकी प्रिपरेशन नहीं हुई है या आपके मार्क्स नहीं आ रहे हैं, क्या वो प्रॉब्लम है जिससे आपको स्ट्रेस हो रही है। तो वो आइडेंटिफाई करेंगे तो हमें पता चलेगा कैसे सॉल्यूशन लेना है। अब देखिए कुछ इफेक्टिव टेक्निक्स हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमें अपनी लाइफस्टाइल सही बनानी है। आधे से ज़्यादा लोग I am sure रात में पढ़ते होंगे, लेट नाइट स्टडी है ना, it's a trending thing, but मैं एडवाइस करूंगा कि लेट नाइट मत पढ़िए। आप कोशिश करिए कि 10 से 11 के बीच आप सो जाएं और सुबह 5 से 6 के बीच उठ के पढ़ाई करिए, जिससे आपकी एक 6 से 7 घंटे की हेल्दी नींद हो जाएगी और जो सुबह का पढ़ने का समय है बहुत ही अच्छा होता है। यस, आपको हैबिट बनानी पड़ेगी, ओवरनाइट नहीं होगा, राइट। नींद आएगी सुबह एक दिन, दो दिन, 7 दिन, 10 दिन, लेकिन ट्रस्ट मी उसके बाद नहीं नींद आएगी और गजब की पढ़ाई होगी। और ये साइंटिफिक है, आप डीप स्लीप साइकिल सर्च कर सकते हैं गूगल में और आप पाएंगे कि डीप स्लीप साइकिल साइंस के हिसाब से बेस्ट टाइम होता है रात के 10 बजे से लेके 3 बजे तक का। अगर कोई इस बीच सो जाता है तो अपनी बॉडी की जितनी स्लीप डिमांड है वो 90% पूरा कर जाता है। It's a scientific fact. आप खुद सर्च करके देखिएगा और कमेंट पे बताइएगा सही था कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कुछ माइंडफुलनेस प्रैक्टिस करनी है, रेगुलर ब्रेक्स लेने हैं। जब आप पढ़ रहे हैं तो 5 मिनट का, 10 मिनट का, हर आधे पौन घंटे पढ़ने के बाद 5 मिनट का ब्रेक लीजिए। आप सुबह उठकर एक थोड़ा सा मेडिटेशन प्रैक्टिस कर सकते हैं, घर पे कुछ वर्कआउट करिए, कुछ एक्सरसाइज करिए, तो उससे क्या होता है ना, हमारी बॉडी में जितने भी स्ट्रेस हैं वो बाहर निकलते हैं। तो this is something very very important. तो ये छोटी छोटी स्ट्रैटेजी आपको हेल्प करेंगी एक प्रॉपर you know mindset बनाने के लिए। अब उसी के साथ साथ इंपॉर्टेंट है हेल्दी लाइफस्टाइल चॉइसेस। पिज़्ज़ा बंद कर दीजिए, बर्गर बंद कर दीजिए, बाहर का मोमोज खाना बंद कर दीजिए, क्योंकि देखो क्या होता है ना, जो हम खाते हैं, what goes in comes out, what goes in comes out, right. तो इसको बोला जाता है GIGO principle, G I G O, goes in goes out, है ना, what, what goes in comes out. तो ये, ये जो प्रिंसिपल है ना, ये प्रिंसिपल एक्चुअल में बहुत प्रैक्टिकल है। आप जितना you know heavy food खाएंगे उतनी आपकी बॉडी स्लो डाउन हो जाएगी, एनर्जी नहीं रहेगी। इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा सैलड्स खाइए, फ्रूट्स खाइए, you know आप जंक खाना बंद कर दो, बस 3 महीने के बाद ही आप ट्रस्ट नहीं करोगे कितना ज़्यादा चेंज हो जाएगा। तो अगले 10 दिन के लिए ये ट्राई करिए कि आप जंक नहीं खा रहे हैं और कमेंट्स में आके बताइएगा कि जंक बंद करने से आपको कितना फ़ायदा हुआ है, ठीक है। तो एक हम बस सिंपल सिंपल चेंजेस हैं यार, कुछ अलग से नहीं करना होता है। किसी को इन जनरल भी एंजाइटी, डिप्रेशन, स्ट्रेस होता है तो वो ये टेक्निक्स अप्लाई कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा हेल्प होने वाली है।
ठीक है। और अगर आपको CLAT की प्रिपरेशन की काफ़ी ज़्यादा चिंता है तो आप हमारे बैचेस ले सकते हैं। मैं उसमें करंट अफेयर और लीगल पढ़ाता हूँ और इस बार मंथ एंड सेल आपको मिल रही है जिसमें फ्लैट 40% ऑफ है और आप मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं एन ए एम एट ज़ीरो और आप मेरे साथ आइए, जुड़िए, बैचेस लीजिए और हम मिलकर CLAT को फाइट करेंगे और 1 दिसंबर को जो हमारा डी डे है उसे मिलकर हम चैलेंज करेंगे। Thank you so much, I will see you in the next video.